नमस्कार, NewsClick में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आप देख रहे हैं हमारा बहुत ही खास कार्यक्रम इतिहास के पन्ने मेरी नज़र से। पिछले हफ्ते भारतीय जनता पार्टी ने पाँच गौरव यात्राएँ शुरू की। ये यात्राएँ या तो समाप्त हो चुकी हैं या अगले कुछ दिनों में पूरी हो जाएँगी। सभी यात्राएँ शुरू होने के ठीक एक दिन बाद 14 अक्टूबर को चुनाव आयोग ने हिमाचल प्रदेश में विधानसभा के चुनाव के शेड्यूल की घोषणा की। गुजरात में भी इसी समय मतदान होना है, लेकिन इसकी घोषणा नहीं की गई। आप गौरव यात्राओं और गुजरात में चुनावों की घोषणा नहीं करने के निर्णय के बीच संबंध बनाने के लिए स्वतंत्र हैं। मैं कोई सुझाव नहीं दे रहा हूँ, लेकिन ये आपको एसेस करना है, क्या गौरव यात्राएँ चुनाव की घोषणा के बाद इफेक्टिव होने वाली मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट का उल्लंघन कर सकते थे। और शायद यह निर्णय इसीलिए लिया गया था कि भाजपा को इन यात्राओं को पूरा करने का मौका दिया जाए। गुजरात में एक सौ बयासी विधानसभा क्षेत्र हैं। गौरव यात्राओं की योजना इस तरह से बनाई गई थी कि वे इनमें से 144 को कवर करेगी। गौरव यात्राओं का क्या महत्व है? चुनाव की घोषणा में देरी करने की क्या जरूरत थी? क्या ये सिर्फ तारीखों की घोषणा से पहले राज्य और केंद्र सरकार को कुछ और कंसेशंस देने और स्कीम्स लॉन्च करने के लिए था? इन सवालों पर बहस की जा सकती है, लेकिन इन फैक्टर्स के अलावा एक और महत्वपूर्ण ऐतिहासिक कारण है। इस मुद्दे पर और बात करने से पहले एक छोटी सी बात। आज के दौर में जहाँ स्वतंत्र मीडिया पर तलवार लटक रही है, लगने लगा है कि खबरों पर अब पहरा है, और ऐसे में बेहद ज़रूरी हो जाता है कि इन स्वतंत्र पत्रकारिता के माध्यमों को बचाए रखना। NewsClick आपके लिए लाता है मजदूरों, किसानों, महिलाओं, युवाओं यानी ज़मीनी हकीकत से जुड़ी वे खबरें जिन्हें मुख्य धारा में ना के बराबर कवर किया जाता है। हमने न केवल राजनीति बल्कि विज्ञान, कृषि एवं तकनीक से जुड़ी खबरों पर के उन पहलुओं को उजागर करते हैं जिनकी बहुत कम चर्चा होती है।
ऐसे में न्यूज़ क्लिक को आपके साथ और समर्थन की बहुत ज़रूरत है। हमारी बेबाक एवं स्वतंत्र पत्रकारिता को समर्थन दें, हमें सब्सक्राइब करें, नीचे दिए गए लिंक्स पर जाएं और अपना समर्थन दें। ये लिंक हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मौजूद है। और अब इस महत्वपूर्ण बात करने के बाद वापस चलते हैं आज के शो की तरफ। ये तीसरी बार है जब भारतीय जनता पार्टी ने चुनाव के दौरान गौरव यात्राएं निकाली हैं। 2002 में और फिर 2017 में भी निकाली थी। शौकिया राजनीतिक वॉचर्स को भी याद होगा कि 2002 के चुनाव प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, उस समय वे मुख्यमंत्री थे, उनके लीडरशिप में पहली बार BJP ने कॉन्टेस्ट किया था। गोधरा कांड के बाद के दंगों से उत्पन्न क्रिटिसिज्म और आउटक्राई से भारतीय जनता पार्टी को फायदा होगा या नुकसान, चुनाव के पहले किसी को पता नहीं था। मोदी चांस नहीं लेना चाहते थे, इसलिए अपने ट्रंप कार्ड कम्युनल पोलराइजेशन के पावर को मैक्सिमाइज करने के लिए उन्होंने गौरव यात्राएं निकाली थी। यात्राओं के दौरान उन्होंने पर्सनली कोई कसर नहीं छोड़ी थी माइनॉरिटीज के प्रति द्वेष और घृणा को और डीपन करने के लिए। आप में से ज्यादातर लोगों को यह भी याद होगा कि 2017 का विधानसभा चुनाव मोदी के प्रधानमंत्री बनने के बाद पहली बार भारतीय जनता पार्टी चुनाव लड़ रही थी। स्टेट से मोदी के केंद्र में शिफ्ट होने के बाद एक पावर वैक्यूम क्रिएट हुआ था और BJP उस स्थिति में ठीक मैनेज नहीं कर पा रही थी स्थितियों को। 2017 में भारतीय जनता पार्टी ने गौरव यात्राएं निकाली थी अपने कैंपेन को एक डिसाइसिव पुश देने के लिए। 2017 की गौरव यात्रा एक जादूगर की एक्ट की तरह था, जो एक खरगोश को अपनी टोपी के बाहर खींचता है। यह देखने के बाद दर्शकों ने उसके इनएफेक्चुअल परफॉर्मेंस में रुचि खो दी है। खराब प्रदर्शन और वादों को पूरा ना कर पाने की वजह से लोगों का मूड पार्टी के खिलाफ हो जाने की चिंता से भारतीय जनता पार्टी ने 1 अक्टूबर 2017 से गौरव यात्रा निकाली थी। कोई नहीं भूला होगा कि उस वर्ष की नवरात्रि के उत्सव में एक पैरोडी गीत विकास गंडो थयो छे बहुत ही लोकप्रिय हुआ था। इसका मतलब था विकास पगला गया है। बहुत स्मार्टली गौरव यात्रा ने गुजराती अस्मिता के विचार को फिर से प्रोजेक्ट किया। ये 2002 में पार्टी के अभियान का मुख्य एक पॉइंट था। गुजराती अस्मिता का टैगलाइन 2017 और 2012 में पार्टी के मुख्य चुनावी मुद्दों का हिस्सा नहीं था। ये चुनाव तब हुए थे जब मोदी मुख्यमंत्री थे और पार्टी ने इन दोनों चुनावों को आसानी से जीत लिया था। 2017 में ये सुनिश्चित करने के लिए कि नेगेटिव मूड हार का कारण ना बने, पूरा चुनाव अभियान मोदी के इर्द गिर्द कॉन्सेंट्रेट किया गया था। हु विकास छू, हु छू गुजरात, मैं विकास हूं, मैं गुजरात हूं। मैसेज क्लियर था, मोदी ही BJP हैं, बाकी स्टेट और केंद्र के नेता मात्र प्रॉक्सी हैं। 2017 तक ब्रांड मोदी पॉलिटिकल लेक्सिकन में पूरी तरह से विकसित और पॉपुलर हो चुका था। परंतु उसके 15 वर्ष पूर्व 2002 के चुनावी कैंपेन के दौरान ना तो मोदी इनविंसिबल लीडर के तौर पर उभरे थे और ना ही किसी को पता था कि क्या मात्र हार्डलाइन हिंदुत्व BJP को चुनाव जितवा पाएगा। हम सभी जानते हैं कि मोदी के लीडरशिप में गुजरात प्रशासन को 2002 के दंगों के बारे में खेद नहीं था। एक टीवी इंटरव्यू के दौरान उन्होंने कहा था, एक तरह से जस्टिफाई करते हुए कि दंगे क्रिया प्रतिक्रिया का चेन था। स्थिति नाजुक थी। गुजरात में चुनाव 2003 में ड्यू थे, फिर भी मोदी ने जुलाई 2002 में विधानसभा भंग कर दी थी। चुनाव आयोग पर दबाव डालने लगे कि चुनाव जल्दी कंडक्ट करें। ईसीआई के मुताबिक स्थिति सामान्य नहीं थी, तनाव था, चुनाव अक्टूबर में नहीं हो सकता था जैसा मोदी चाहते थे। मोदी ने विधानसभा भंग करने से पहले ही सांप्रदायिक ध्रुवीकरण डीपन करना शुरू कर दिया था। जून 2002 में मोदी ने स्वयं जगन्नाथ रथ यात्रा को अहमदाबाद से फ्लैग ऑफ किया। सांप्रदायिक तनाव की स्थिति में किसी भी प्रशासन को धार्मिक जुलूस निकालने की अनुमति नहीं देनी चाहिए। यहां तो मुख्यमंत्री खुद हरी झंडी दिखाए थे, दिखा रहे थे।
एक कदम आगे और बढ़ते हुए अगस्त में कृष्ण जन्माष्टमी का अवसर था। शोभा यात्रा निकालने की परमिशन दी गई। इस यात्रा का थीम आतंकवाद के खिलाफ लड़ाई थी। किसी भी तर्क से क्या टेररिज्म के खिलाफ लड़ाई को धार्मिक एक्टिविटी कहा जा सकता है? कृष्ण जन्माष्टमी के बाद पूरे गुजरात में गणेश चतुर्थी धूमधाम से मनाई गई और उसके बाद सितंबर से शुरू हुआ था गौरव यात्रा। मोदी के लीडरशिप में गौरव यात्रा निकालने का निर्णय सबसे पहली बार जून 2002 में लिया गया था। जुलाई के पहले सप्ताह में यात्रा शुरू होने की बात थी। 9-10 चरणों में 182 निर्वाचन क्षेत्रों में से करीब 125 कवर करने की बात थी। यात्रा अहमदाबाद में एक भव्य रैली में समाप्त होने की बात थी अगस्त के एंड में। यात्रा का ग्रैंड फिनाले एक रैली में होना था, वहीं अहमदाबाद में ही। लेकिन प्लान को स्थगित कर दिया गया था क्योंकि अटल बिहारी वाजपेयी को इस अभियान के बारे में आपत्ति थी। उन्हें इसमें सांप्रदायिक टेंशन डीपन करने की पॉसिबिलिटीज दिखाई दी थी। मोदी से उनके राजधर्म का पालन नहीं करवा सके थे वाजपेयी, लेकिन खुद उसका पालन करने से नहीं भटकना चाहते थे शायद वे। क्या आपके मन में कभी ये सवाल आया है कि मोदी ने अभियान को गौरव यात्रा क्यों कहा? दरअसल उनकी कोशिश थी इश्यूज को राजनीतिक प्लेन से हटाकर उनको इमोशनलाइज किया जाए। गौरव यात्रा गुजरात को दंगों के कारण मिली नेगेटिव इमेज को काउंटर करने का प्रयास था। यात्रा का उद्देश्य गुजरातियों के खोए हुए गौरव को रिस्टोर करना था। क्योंकि मोदी इसका नेतृत्व कर रहे थे, उन्हें गुजराती संस्कृति और गौरव के रक्षक के रूप में देखा गया। अपने भाषणों में मोदी ने विभिन्न समूहों को नेम किया, बिल्कुल पॉइंटेडली। उनके हिसाब से गुजराती गौरव को नुकसान पहुंचाया गया। वे थे पाकिस्तानी नेता, विपक्षी दल और निश्चित रूप से गुजरात के मुसलमान। उनकी राजनीति के खिलाफ कड़े ताकतों का ये ट्रायंगुलर टेम्पलेट आज भी कायम है। गौरव यात्रा के खिलाफ विरोध उनकी पार्टी के अंदर और बाहर भी हुआ था। मैंने इसके बारे में उनसे पूछा था, जवाब था, नरेंद्र मोदी जो कुछ करते हैं या तो तब या फिर अब, जो विवाद पैदा करना चाहते हैं करते रहें। कुछ लोगों के लिए विवाद एक प्रोफेशन बन गया है।
नेशनल माइनॉरिटीज कमीशन और नेशनल ह्यूमन राइट्स कमीशन ने भी गौरव यात्रा को अपोज किया था 2002 में। आखिरकार कई पोस्टपोनमेंट्स के बाद मोदी ने 8 सितंबर 2002 से गौरव यात्रा शुरू की। गौरव यात्रा के दौरान मोदी ने लोगों की सांप्रदायिक भावनाओं को विपप किया। एक जनसभा में उन्होंने रिफ्यूजी कैंप्स को, जहां वे लोग शरण ले रहे थे जिनके घर तबाह हो गए थे या फिर जिनके परिवार के लोग मारे गए थे, उस केंद्र को, उन केंद्रों को बच्चे पैदा करने का सेंटर बताया। कहीं और उन्होंने मियां मुशर्रफ मियां मुशर्रफ बोलकर अपना रोष जताया। सांप्रदायिक ध्रुवीकरण की रणनीति कामयाब हुई और जब दिसंबर 2002 में नतीजे घोषित हुए, BJP दो तिहाई बहुमत हासिल कर ली थी। कुछ रिपोर्ट्स के अनुसार इस बार भारतीय जनता पार्टी शेकी ग्राउंड्स पर है। क्या इसी वजह से गौरव यात्राएं एक बार फिर से निकाली गई हैं? आप ही सोचिए। नमस्कार।